Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके MBA programme के बारे में कि अगर आप भी IGNOU से MBA करना चाहते हैं तो आपको क्या क्या करना होगा, यानी कि आपको एडमिशन कैसे लेना होगा, आपका एडमिशन एंट्रेंस बेस्ड होगा या फिर आपको डायरेक्ट एडमिशन दिया जाएगा। इसके बाद इसमें एडमिशन लेने के लिए कितनी परसेंटेज चाहिए, यानी कि इसके लिए Eligiblity क्राइटेरिया क्या है, इसके बाद इसकी Fees क्या है, उसके बाद आपको कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पर पढ़ने को मिलेंगे, इसके बाद इसका ड्यूरेशन क्या है, इसके बाद इसके Exam कब होते हैं और इसके Assignment कब सबमिट होते हैं, इसके एडमिशन प्रोसेस के बारे में, इन सभी कंप्लीट information के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी IGNOU से MBA करना चाहते हैं तो आपको IGNOU में MBA करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि IGNOU में MBA करने के लिए आपको कोई भी एंट्रेंस Exam नहीं देना है। पहले आपको IGNOU में एडमिशन लेने के लिए एंट्रेंस Exam देना होता था, पर अब IGNOU में एडमिशन लेने के लिए कोई भी एंट्रेंस Exam नहीं देना होता है। अगर आप IGNOU से MBA करना चाहते हैं तो IGNOU से MBA करने के लिए सिर्फ आपकी Eligiblity क्राइटेरिया यहाँ पर दिया गया है कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए, यानी कि मिनिमम 3 ईयर ड्यूरेशन की बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। यानी आपने चाहे BA किया हो, BCom किया हो, BSc किया हो या फिर कोई भी आपने बैचलर डिग्री की हो, आप यहाँ पर MBA कर सकते हैं। और साथ के साथ यहाँ पर आपको ये भी बताया गया है कि अगर आपके बैचलर डिग्री प्रोग्राम में 50% मार्क्स या उससे ऊपर आए हैं जब भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं, अगर आपके 45% मार्क्स आए हैं जब आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं, ये जो आपका प्रोग्राम है ये डिग्री प्रोग्राम है। इसके बाद ये ODL mode में करवाया जाता है। इसका ड्यूरेशन 2 इयर्स का है। इसके बाद ये एक सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है, ये सिर्फ इंग्लिश में ऑफ़र किया जाता है। इसके बाद इसकी Fees की बात की जाए तो 15,500 पर सेमेस्टर इसकी Fees रखी गई है। आपको एडमिशन के टाइम पर 300 रुपीज़ एक्स्ट्रा रजिस्ट्रेशन के देने होंगे, बाकी आपके पर सेमेस्टर 15,500 रुपये यहाँ पर टोटल चार्ज आपसे लिया जाएगा। इसके बाद बात करते हैं इसके सब्जेक्ट के बारे में कि आपको इसमें 4 सेमेस्टर में ये सब्जेक्ट डिवाइड किया गया। अब ये 4 अब ये 4 सेमेस्टर में आपको कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेंगे, तो यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर में आपको 7 कोर सब्जेक्ट, सेकेंड सेमेस्टर में 7 कोर सब्जेक्ट, थर्ड सेमेस्टर में 2 कोर और 4 स्पेशलाइजेशन और एक आपका प्रोजेक्ट, और फोर्थ सेमेस्टर में आपके 4 कोर सब्जेक्ट और 3 स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेंगे। अब यहाँ पर आपको दिया गया है कौन कौन से कोर्स आपको पढ़ने को मिलेंगे। यहाँ पर लिस्ट भी दी गई है, जैसे कि आप यहाँ पर सेमेस्टर 1 में यहाँ पर आपको ये सब्जेक्ट दिए गए हैं, इसके बाद सेमेस्टर 2 में, इसके बाद सेमेस्टर 3 में, सेमेस्टर 4 में जो आपको सब्जेक्ट दिए गए उनके बारे में आपको यहाँ पर बताया गया कि ये सब्जेक्ट आपको फर्स्ट से लेकर फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ने हैं। इसके बाद जब आप यहाँ पर नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर असाइनमेंट और Exam के बारे में बताया गया कि आपके असाइनमेंट का 30% और आपके Exam का 70% वेटेज है। यहाँ पर बताया गया है कि आपके जो Exam है वो जून और दिसंबर में कंडक्ट करवाए जाते हैं, यानी साल में 2 बार IGNOU Exam कंडक्ट करवाता है, एक आपका जून सेशन में, एक आपका दिसंबर सेशन में। अगर आप भी Exam देना चाहते हैं तो आप अपना Exam दे सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, पर सेमेस्टर आपके Exam होते हैं, मतलब 6-6 महीने में आपको Exam होते हैं। सबसे पहले आपको Exam फॉर्म भरना होता है। जैसे कि आपने जुलाई 2022 में एडमिशन लिया है तो आपके Exam दिसंबर में होंगे फर्स्ट सेमेस्टर के, जिसके लिए आपका Exam फॉर्म सितंबर अक्टूबर में भरा जाएगा। और इसके बाद अगर आपने जनवरी में एडमिशन लिया है तो इसके Exam जून में होंगे, जिसके लिए Exam फॉर्म मार्च अप्रैल में भरा जाता है। ऐसे आपको Exam देने होते हैं। बात करें असाइनमेंट की, तो आपको असाइनमेंट के लिए क्या करना होता है, असाइनमेंट आपके सेमेस्टर वाइज यहाँ पर सबमिट होते हैं। आपके MBA के जो असाइनमेंट है वो सेमेस्टर वाइज सबमिट होंगे। आपको हर 6 महीने में इसके असाइनमेंट सबमिट करने हैं। एक आपके असाइनमेंट जून सेशन के लिए सबमिट होते हैं मार्च अप्रैल में, दूसरा आपके असाइनमेंट सबमिट होते हैं आपके दिसंबर सेशन के लिए सितंबर अक्टूबर में। तो ऐसे आपके असाइनमेंट सबमिट होते हैं। इसके बाद जब हम नीचे जाते हैं तो नीचे जाने के बाद आपको Exam फॉर्म के बारे में बताया गया है कि कब कब इसके Exam फॉर्म भरे जाते हैं। इसके बाद जब आप नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद आपको ये बाकी queries दी गई हैं। इसके बाद आपको बताया गया है री रजिस्ट्रेशन के बारे में। अब ये री रजिस्ट्रेशन क्या होता है, तो आपको नेक्स्ट सेमेस्टर या नेक्स्ट ईयर में जाने के लिए री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। जिनमें स्टूडेंट्स ने जो भी स्टूडेंट अपना नेक्स्ट सेमेस्टर या नेक्स्ट ईयर में जाना चाहते हैं तो वो अपना री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके लिए आपको री रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर जाना है, वहाँ से आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। जैसे कि आपको फर्स्ट सेमेस्टर से सेकंड सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर से थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन लेना है तो उसके लिए आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। तो ये सारे प्रोसेस हैं जिसमें आपको MBA के बारे में बताया गया है कि MBA आपका सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है। इसकी 15,500 रुपये आपकी पर सेमेस्टर Fees है। और अगर आप किसी भी प्रोग्राम से बैचलर डिग्री यानी किसी भी प्रोग्राम से आप ग्रेजुएट हैं, आप यहाँ से MBA कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर बताया गया है इसकी Eligiblity क्राइटेरिया के बारे में कि यानी कि आपके 50% मार्क्स होने चाहिए ग्रेजुएशन में जब आप MBA कर सकते हैं। और यहाँ पर इसकी Fees 15,500 रखी गई है। इसके बाद आपको यहाँ पर बताया गया ये प्रोग्राम सिर्फ इंग्लिश में ऑफ़र किया जाता है। 2 इयर्स इसका ड्यूरेशन है और मैक्सिमम इसका 4 इयर्स ड्यूरेशन रखा गया है। इसके बाद प्रोग्राम के बारे में बताया गया है कि आपको कौन कौन से सब्जेक्ट आपको यहाँ पर पर सेमेस्टर पढ़ने को मिलेंगे। इसके बाद असाइनमेंट और Exam के हर सेमेस्टर में आपको Exam और असाइनमेंट देने हैं। Then आप यहाँ से पर सेमेस्टर आप Exam देंगे और Assignment सबमिट करेंगे। दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि आपको IGNOU से MBA का प्रोग्राम कैसे करना है। आपको सिंपली एडमिशन पोर्टल पर जाना है। एडमिशन पोर्टल पर जाने के बाद न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। Then यहाँ से आप MBA programme के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स पर या फिर मेरे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पर फॉलो करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। धन्यवाद।